बिस्मिल्ला रह्मान रुराहीम असलाम लेकूम विवर्स, वेलकम टू हेल्दी फूद विनू रहसन आज हम आपके लिए सुपर हेल्दी, सुपर डिलीशिस बीफ पकोडा रेडी करेंगे इसके लिए 500 ग्राम बीफ को चोटे टुकडों में काटके एक टेबल स्पून अदर क्लेसन का पेस्ट, एक टीस्पून नमक और दुगलास पानी डाल के प्रेशर कुकर में 15 मिट के लिए गला लिया है बीफ को ठंडा करने के बाद इसमें आदा ली मुगा नस नी चोड़ेंगे थ्वी टीस्पून दही आड़ करेंगे और उसे अच्छे से मिक्स करके साइट पर रख देंगे एक एक एंप्टी बोर्लिंग उसमें एक का बेसन आड़ करेंगे फिर वन टीस्पून नमक, वन टीस्पून लाल मिर्थ पाउडर, हाफ टीस्पून हल्दी इन तमाम डॉआ इंग्रीडियंट्स को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें एक अड़ा आट करें इसमें थोड़ा थोड़ा पानी आट करते हुए इसका थिक सा बेस्ट बना लें अब इसमें मैरिनेट किया हुआ भी फैट कर दें और इसे अच्छे से मिक्स कर लें एक पैन में सरसू का तिल डालकों से प्री हीट कर लें वन बाइवन पकोड़े एट करके इने दोनों तरफ से अच्छी तरह से कुख कर लें जब ये गोल्डन ब्राउन कलर के हो जाएं तो इसे निकाल के एक सीव पे रखें ताके एकसेज ऑल ड्रेन हो जाएं ये लेंजी सुपर क्रिस्पी सुपर इजी बीफ पकोड़े रेड़ी हैं जो के खाने में इंतहाई मज़ेदार और बनाने में इंतहाई असान है इस इद पर ये यूनीक बीफ पकोड़े बनाए और अपनी फैमली के साथ इंजॉय करें मैं दौागों हूँ आपकी सारी इदें खुशी बरी हूँ आई होप आपको ये रेस्पी बहुत अच्छी लगी होगी मुझे और मेरी फैमली को दौाओं में याद रखेगा तुमारा आएंगे एक नई और हेल्डी रेस्पी के साथ तब तक के लिए अलाहाफीज